यूपी में हुए चुनाओ का परड़ाम दसमार्च को आएगा इसके पहले ग्लोबल भरत निउज हाजिर है आपके सामने लेकर सबसे सटीक सर्वे आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के दूसरे चर्ण में हुए मतदान के परड़ाम का जिसमें सहारनपूर, बिजनोर, मुरादाबास, संभाल, रामपूर, अम्रोहा, बदायू, बरेली के लमास, साह, जहांपूर जनपद आते हैं इन जिरों में क्या है जनता का रुजहान इसकी पूरी जनकारी आपको देंगे सबसे पहले हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के सहारनपूर जिले की सहारनपूर में कुल साथ विधान सभा सीटे हैं जिसमें से भारती जनता पार्टी को तीन जबकि समाजवादी पार्टी को तीन सीटे मिलने के आसार नजरा रहें यह रुज़ान है अन्तिम पड़्याम नहीं है दूसरे जिले की अगर बात की जाए तो दूसरे चिले की बात करेंगे बिजनोर की बिजनोर में कुल आठ विधान सभा की सीटे हैं जिसमें से दो सीटे भारती जनता पार्टी को जबकि 6 सीटे समाजवादी पार्टी को मिलती हुई नजर आ रही है कड़े मुकाबले के असार थे लेकिन यहाँ पर समाजवादी पार्टी को बढ़त मिल रही है बढ़ते आगे बात करेंगे मुरादाबाद जिले की यहाँ पर 6 विधान सभा की सीटे हैं जिसमें से एक भारती जनता पार्टी को जबकि पांच सीटें सपा के खाते में जाती हुई नजर आ रही हैं। आगे बढ़ेंगे बात करेंगे संभल की संभल में कुल चार विधान सभा की सीटें हैं जिसमें से सपा को फाइदा होता नजर आ रहा है। चार में से चारो सीटे सपा को मिल सकती हैं आगे बढ़ेंगे बात करेंगे रामपूर की रामपूर में कुल छे बिधान सवा की सीटे हैं जिसमें से दो सीट भारती जनता पार्टी के खाते में जबकि चार सीट समाजवादी पार्टी के खाते में जा सकती हैं यहां पर भारती जन्ता पार्टी को और एक सीट समाजवादी पार्टी को जबकि यहां से एक सीट वस्पा के खाते में आ सकती है क्योंकि बस्पा ने बहुत ही सोष समझ कर अपना कंडिडेट यहां उतारा है और वह कड़ी टक कर दे रहे हैं हम रहे के बात करेंगे बदायु जिले की बदावी में भी कुल 6 विधान सभा की सीटे हैं और यहां पर भी भाती जनता पार्टी को एक सीट जबकि समाजवादी पार्टी को 4 वहीं बसपा यहां भी एक सीट पा सकती है और उसकी संभावनाएं प्रबल हैं आगे बढ़ेंगे बात करेंगे बरेली जिले की बरेली में कुल 8 विधान सभा की सीटे हैं आठ में से कड़ा मुकाबला देखने को मिल रहा है समाजवादी पार्टी और भाती जनता पार्टी दोनों के बीच कड़े मुकाबले के असार हैं और दोनों को 4-4 सीटे मिल सकती है और अब आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे साह जहापुर की, साह जहापुर में कुल छे विधानसभा की सीट है, जिसमें से दो सीटें भाती जनता पार्टी को और चार सीट शीधे समाजवाधी पार्टी को जाती हुई नजर आ रही है दूसरे चर्ण में कुल पचपन विधान सभा की सीटें जिसमें से समाजवादी पार्टी को फाइदा होता नजरा रहा है क्योंकि भाती जनता पार्टी महाज 18 सीट पा रहे है जबकि समाजवादी पार्टी को 35 सीट मिलती हुई साफ नजरा रही है वहीं बसपा की बात की जाये तो उसे तीन सीटें जबकि कांग्रेस का यहां खाता नहीं खुल रहा है